आज हम फिलिप्पियों चार से हम सीखेंगे। हालेलुया। सो हमने अब तक सीखा है, फिलिप्पियों की पूरी पत्री से बातचीत कर रहे थे और हम देखते हैं कि पौलुस जो है वो बंदीगृह से, जेल में से इसको लिख रहा है और वो अपनी परिस्थिति को फिलिप्पियों की जो कलीसिया है उनको बताता है और इतने दुख, इतने कष्ट के मध्य रहते हुए भी वो अपने आप को एक आनंदित व्यक्ति के रूप में प्रस्तुत करता है। हालेलुया। फिलिप्पियों के लोग जो है उससे बहुत ज़्यादा प्रेम करते थे, बहुत ज़्यादा लगाव था, उनके द्वारा वो स्थापित की गई थी, इसलिए वो उसकी चिंता करते थे। और पौलुस उनको बताता है कि मैं आनंदित हूँ, मैं जेल में हूँ, मैं बंदीगृह में हूँ, लेकिन मैं आनंदित हूँ क्योंकि परमेश्वर मुझे यहाँ पे इस्तेमाल कर रहा है और मेरे द्वारा परमेश्वर की महिमा हो रही है। लोग जो कैसर के घराने के लोग हैं वो भी प्रभु को जान गए। आप जब देखोगे इस पत्री के लास्ट में वो जो अंतिम नमस्कार लिखते हैं वो ऐसे लिखते हैं, प्रत्येक पवित्र जन को जो यीशु मसीह में है मेरा नमस्कार, जो भाई मेरे साथ है तुम्हें नमस्कार कहते हैं। सब पवित्र लोगों का, विशेषकर कैसर से संबंधित व्यक्तियों का तुम्हें नमस्कार। वो बताता है मैं जेल में हूं, मैं आनंदित हूं क्योंकि परमेश्वर अभी भी मेरे साथ है और मैं परमेश्वर की महिमा करता हूं। परमेश्वर मुझे यहाँ पर इस्तेमाल करता है। वो, वो अपने प्रेम को उनके लिए जाहिर करता है, उनको बताता है चिंता मत करो, लेकिन वो ये कहता है तुम भी आनंदित रहो। हालेलुया। वो कहता है तुम आनंदित रहो, अपने दुख के, अपनी जिंदगी के दुखी पलों में भी तुम परमेश्वर की महिमा करो, उसकी आराधना करो, उसके नाम को अपनी जिंदगी में पहला स्थान दो। इस प्रकार वो सिखाता है। और हम देखते हैं ये जो ये पत्री, ये छोटी सी पत्री, ये 104 वचनों की पत्री है। इस पूरी पत्री में 104 पद पाए जाते हैं और इस पत्री में वो इक्यावन बार प्रभु यीशु मसीह का नाम लेता है एक शीर्षक के रूप में। और वैसे इक्यावन बार, 104 पदों की पत्री में इक्यावन बार प्रभु यीशु मसीह का नाम लेते हैं। हालेलुया। और वो इस पत्री में 16 से अधिक बार आनंदित शब्द इस्तेमाल करते हैं या आनंदित से संबंधित शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। इन तीनों दोनों चीज़ें मैं क्यों बता रहा हूं, इन दोनों चीज़ें से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पौलुस की ज़िंदगी का केंद्र कौन है, पौलुस की शिक्षा का केंद्र कौन है, पौलुस का आनंद कौन है। हालेलुया। और जब अध्याय चार में हम आते हैं, उनको आह्वान करता है एक बात के लिए, एक आह्वान उनके सामने करता है। चार एक में जब हम पढ़ते हैं, वो कलीसिया को सारी बातें बताने के बाद उनके व्यवहारिक जिंदगी के ऊपर बातचीत करता है। कलीसिया का व्यवहारिक जीवन कैसा होना चाहिए, कि विश्वासी का व्यवहारिक जीवन कैसा होना चाहिए, एक मसीही का व्यवहार कैसा होना चाहिए, कलीसिया में बाहर कलीसिया की किस प्रकार की जिंदगी एक आ, मसीही की होनी चाहिए, उसके ऊपर वो बातचीत करता है। तो हमारा आज का जो टॉपिक है वो है हमारा व्यवहारिक जीवन, हमारा व्यवहारिक जीवन। हालेलुया। इस प्रकार लिखता है, इसलिए हे मेरे प्रिय भाइयों, तुम जो मेरे आनंद का मुकुट हो, तुम्हें देखने को मेरा जी तरसता है। उनको अपना मुकुट वो बोलता है, वो कहता है मेरा जी तरसता है तुम्हें देखने के लिए। अपना प्रेम प्रकट कर रहा है वो, उनको वो दिखा रहा है कि तुम मेरे लिए क्या हो। हालेलुया। और उसको उसके बाद में उनसे अपना प्रेम सब दिखाते हुए उसके बाद में वो उनको एक आह्वान भी करता है, उनकी तारीफ भी करता है कि तुम विश्वास में बहुत मजबूत हो, तुम अच्छे हो, सब तुमने मेरी मदद की, सहायता की, सब कुछ वो उनको बोलता है। लेकिन उनको अंतिम उसमें ये आह्वान भी एक देता है, जो याद, जो ध्यान रखने वाली बातें हैं वो उनको बताते हैं। लिखता है, हे मेरे प्रियो, प्रभु में इसी प्रकार स्थिर रहो। क्या लिखता है? इसलिए हे मेरे प्रिय भाइयों, तुम जो मेरे आनंद और मुकुट हो, तुम्हें देखने को मेरा जी तरसता है। हे प्रियो, प्रभु में इसी प्रकार स्थिर रहो। जिस प्रकार तुम स्थिर बने हुए हो, जिस प्रकार तुम्हारा विश्वास है, जिस प्रकार तुम चलते आ रहे हो, इसी प्रकार तुम प्रभु में स्थिर बने रहो। क्यों कह रहे हैं? वो तो बहुत मजबूत है, वो खुद कहता है, क्योंकि हमारे जीवनों में ऐसी परिस्थितियाँ आती रहती हैं जिनमें घिरकर हम गिर सकते हैं, जिनमें घिरकर हमारा जीवन प्रभु से दूर हो सकता है। इसलिए उनको कहता है प्रभु में स्थिर बने रहें। हालेलुया। प्रभु में स्थिर बने रहने के लिए, प्रभु में मजबूत बने रहने के लिए हमें क्या करना होगा? आपको पता है इस कलीसिया के अंदर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि इस यहाँ पर इनके आसपास बहुत सारे झूठे जो थे प्रचारक थे वो आ गए थे। झूठी शिक्षा बहुत ज़्यादा फैल रही थी। आपने हमने पहले भी सुना था, झूठी शिक्षा बहुत ज़्यादा फैल रही थी। तो हमें प्रभु में स्थिर बने रहना है और इनको वो बोलता है प्रभु में स्थिर बने रहो। उसके लिए क्या करना पड़ेगा हमें? हमें लिखा है तो स्थिर बने रहने के लिए हमें झूठी शिक्षा से सावधान रहना पड़ेगा। हमारे चारों ओर ऐसी शिक्षा फैल रही है जो जिनसे प्रभु की महिमा नहीं होती, लेकिन चारों ओर आप देख सकते हैं प्रोस्पेरिटी, धन पे आधारित, आशीषों पे आधारित सब चारों ओर शिक्षाएं दी जा रही हैं और हमें इससे बचने की ज़रूरत है। झूठी शिक्षाओं के चंगुल में आकर हमारी मसीह में जो स्थिरता है वो सच में खतरे में आ सकती है। इनके बीच में जो प्रॉब्लम थी पौलुस अच्छे से जानता है, शायद उसको बताया गया, उसको पत्र लिखा गया है कि यहाँ पर क्या हो रहा है। तो प्रभु में स्थिर रहने के लिए हमें झूठी शिक्षा से सावधान रहने की ज़रूरत है। जो झूठी शिक्षा हमारे चारों ओर फैल रही है, अगर हम झूठी शिक्षा पर अगर किसी भी तरीके से उसके चंगुल में अगर हम आए तो सच में हमारी स्थिरता जो है, हमारी विश्वास की जो मजबूती जो है वो खत्म हो सकती है। और उसका धीरे-धीरे आप अंजाम क्या देखेंगे? उसका धीरे-धीरे अंजाम ये होगा कि आप प्रभु से दूर हो जाएंगे।
हमें झूठी शिक्षा से सावधान रहना है। हालेलुया। कैसे बचेंगे झूठी शिक्षा से? जब हमें सच्ची शिक्षा का ज्ञान होगा। क्या करेंगे सच्ची शिक्षा को पाने के लिए कि हम झूठी शिक्षा से बच पाएं? क्या करेंगे बताइए? वचन पढ़ेंगे, वचन सीखेंगे ताकि हमें सच्चाई का पता चल सके। जब आपको बाइबल का ज्ञान हुआ, जब बाइबल की गहरी बातें आप जानते हैं, तो आप आरा, आराम से, आसानी से आप समझ सकते हैं कि सामने वाला जो मुझे बोल रहा है वो कितना सही है, कितना गलत है। हमारे चारों ओर बहुत गलत शिक्षाएं, झूठी शिक्षाएं फैल रही हैं। लोग सिर्फ धन के लालच में, सिर्फ अपने रुतबे के लालच में झूठी शिक्षाएं देते हैं, नाम कमाने के लिए बस। परमेश्वर की महिमा से कोई मतलब नहीं है उन्हें। झूठी शिक्षा से सावधान रहें ताकि हम प्रभु में स्थिर बने रहें। दूसरा पॉइंट है, जीवन की कठिन परिस्थितियों को और नहीं बल्कि अनुग्रह से प्राप्त विश्वास के परिणाम को अपने जीवन में देखें। हमारे जीवन में ऐसा कभी नहीं होगा कि बिल्कुल स्मूथ लाइफ हम जिएंगे। पौलुस खुद भी बताता है, जिंदगी में कष्ट संघर्ष होगा, उसके बीच में तुम्हें परमेश्वर की महिमा आराधना करनी है। हम में से ऐसा शायद कोई नहीं हो जिसकी ज़िंदगी में जो ये कह सके भी मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, मेरी ज़िंदगी में कोई कष्ट नहीं है। लेकिन वचन हमें ये सिखाता है कि हमें अपने जीवन के कठिन परिस्थितियों की ओर नहीं बल्कि अनुग्रह से प्राप्त विश्वास के परिणाम को अपने जीवन में देखना है, ताकि हम कठिन परिस्थितियों में भी, जब हम दुख में हैं, जब हम पीड़ा में हैं, जब हम परेशानी में हैं, जब हम जब हमें कहीं से आशा नजर नहीं आ रही है, तब हम परमेश्वर के कार्य की ओर अपने ध्यान को लगाएं। हालेलुया। परमेश्वर ने जो कार्य आपकी जिंदगी में किए हैं, आपके पिछले समय में से लेकर अब तक जो कार्य परमेश्वर ने आपकी जिंदगी में किए, उनको याद कीजिए। वचन कहता है, साफ साफ बताता है कि हम उसके उपकारों को ना भूलें, उसके उपकारों की ओर अपने ध्यान को लगाइए। जब उसके उपकार आप उसके कार्य को, उसके प्रेम को, उसके अनुग्रह को अपनी जिंदगी में देखते हैं, सच में वो आपके अंदर परमेश्वर की महिमा को उत्पन्न करता है। हालेलुया। अच्छा रहे परमेश्वर की आशीषों को आप लिखें अपनी जिंदगी में और पढ़े। जब भी आपका दिमाग थोड़ा सा दुखी हो, आपका मन दुखी हो, परेशान हो, खोलिए, पढ़िए परमेश्वर के उन आशीषों को जो उसने आपकी गवाहियों को लिखिए, अपनी गवाहियों को याद कीजिए। हमारी ज़िंदगियों में कठिन परिस्थितियाँ आएंगी। ये बाइबल ये नहीं सिखाती कि बिल्कुल आप आराम की ज़िंदगी जिएंगे, आपको कोई कष्ट नहीं होगा, दुख नहीं होगा। दुख होगा, कष्ट होगा, हालेलुया। लेकिन परमेश्वर का जो प्रेम है वो उस दुख से भी महान है। हमें उसकी ओर अपने ध्यान को आकर्षित करना है, हमें देखना है। बैठिए परमेश्वर के सामने और अपने ध्यान को लगाइए, अपनी आंखों को बंद कीजिए और याद कीजिए कि इसने आपकी ज़िंदगी में क्या कार्य किए हैं।
हालेलुया। जब आप उसके कार्य को देखेंगे, आपका जीवन, आपका मन उसकी महिमा से भर जाएगा, उस, आ, उसके प्रति आपका हृदय धन्यवाद से भर जाएगा। हालेलुया। कौन कौन करके देखेंगे? करिए और देखिए कि किस प्रकार पवित्र आत्मा आपकी अगुवाई करता है, किस प्रकार पवित्र आत्मा आपको मजबूत करता, आपको याद दिलाता है। हालेलुया। तो अपने जीवन की कठिन परिस्थितियों की ओर नहीं, बल्कि अनुग्रह से, परमेश्वर का जो अनुग्रह हमारे ऊपर हुआ है उससे प्राप्त परिणाम को हम अपने जीवन में देखें। सबसे बड़ा परिणाम क्या है? यही कि हम पापी थे, उसने हमें बचा लिया है। हालेलुया। हमारे पाप इतने अधिक थे कि हम किसी भी तरीके से उससे निकल नहीं सकते थे। परमेश्वर का अनुग्रह हमारे ऊपर हुआ, विश्वास का दान उसने हमें दिया, वो हमारे नज़दीक आया, उसने हमें चुन लिया, उस पर हम विश्वास करने की उस, उसी से सामर्थ्य पाई और विश्वास करने के द्वारा उसकी धार्मिकता हमारी जिंदगियों में आई। हालेलुया। ये है उसका अनुग्रह, ये है परिणाम कि आज हम कह सकते हैं हालेलुया कि मैं एक दिन परमेश्वर के साथ में होऊंगा। कह सकते हैं? कह सकते हैं? हालेलुया। परमेश्वर के अनुग्रह के परिणाम को अपने जिंदगियों में याद रखें। और चार के दो में क्या लिखा है ये पढ़ते हैं, पढ़िए कोई जोर से। मैं यूओदिया और संतुखे दोनों से अनुरोध करता हूं कि वे प्रभु में एक मन रहें। हालेलुया। एक मन रहे। देखिए, प्रभु में अगर हमें स्थिर बने रहना है तो हमें, आ, एकता में भी रहने की जरूरत है। समझ रहे हैं आप? हम अगर हमारी कलीसिया में आपस में अगर एकता नहीं होगी, वो भी गड़बड़ी को उत्पन्न कर सकता है। यहाँ पर हो क्या रहा है, ये लिखा है दो में, मैं यूओदिया और सुंतुखे दोनों से अनुरोध करता हूँ कि वे प्रभु में एक मन रहें। हे मेरे सच्चे सहकर्मी, मैं तुझसे निवेदन करता हूँ कि तू इन महिलाओं की सहायता कर जिन्होंने मेरे साथ और क्लेमेंस तथा मेरे अन्य सहकर्मियों सहित जिनके नाम जीवन की पुस्तक में लिखे हैं, सुसमाचार के लिए संघर्ष किया है। ये दो बहनें हैं यहाँ पर, इस कलीसिया की बहुत महत्वपूर्ण मेंबर हैं और ये पौलुस के साथ में कभी सेवा में हुआ करती थी। सेवा में उन्होंने दुख उठाया है, पौलुस खुद उनकी गवाही दे रहा है, लेकिन इस वक्त किसी कारण उनके आपस में कोई मतभेद हो गया है। किसी कारण, वो क्या है वो साफ नहीं पता, लेकिन किसी कारण के बीच में कोई झगड़ा चल रहा है, इनका मतभेद हो रहा है और इस झगड़े के कारण, इस मतभेद के कारण पूरी कलीसिया के ऊपर, पूरी कलीसिया की एकता के ऊपर, आ, असर पड़ रहा है। देखिए, इनके बीच में जो इतने, जो प्रभु की सेवा में कभी रहे, इनके बीच में भी ऐसी बातें हो जाती थी। लेकिन हम देखते हैं कि परमेश्वर के अनुग्रह के महत्व को जानते हुए वो एक भी हो जाते थे।
इनके बीच में झगड़ा है और पौलुस कहता है कि संतों के दोनों से अनुरोध करता हूं कि प्रभु में एक मन रहें। अगर हमारे मन एक नहीं है, अगर हम आपस में हमारे बीच में एकता नहीं है, तो हम भी हमारी स्थिरता प्रभु में कमजोर हो सकती है। एक बहन से मैं मिला और कोई देर तक उसके पास में बैठा, लगभग एक डेढ़ घंटा हम बैठे बातचीत की। प्रभु में आ, हैं वो काफ़ी काफ़ी समय से, कभी-कभी चर्च आते हैं, अभी भी वो नहीं आते हैं कई बार। उनका पूरा परिवार प्रभु में हुआ करता था, कभी पूरा परिवार बहुत अच्छे से आराधना महिमा करने वाले लोग थे। और मैं उनसे मिला, उन्होंने अपने परिवार की परिस्थिति बताई। अब वो लोग प्रभु में नहीं हैं, लेकिन अपनी बेटी को बोलते हैं कि प्लीज़ हमारे घर पे आके प्रार्थना कर जाओ। उनके घर में कुछ होता है, उस आंटी के घर में कुछ भी होता है, तो अपनी बेटी को बोलती है कि आके मेरे घर में प्रार्थना करके जाओ। वो प्रार्थना करती है, जाके प्रार्थना करके वापस आ जाती है। मैंने पूछा कि क्या आपने कभी उनको ये नहीं बोला कि आप चर्च में जाया करो, आप चर्च में जाओ? उन्होंने ये जवाब दिया कि वो बहुत गंदी भाषा का इस्तेमाल करके बोलते हैं कि चर्च में तो ऐसे ऐसे लोग रहते हैं। इसका नुकसान पता है क्या है? इसका नुकसान ये है, उस बहन ने खुद बताया कि वो चर्च में इसलिए नहीं जाते क्योंकि वो कुछ लोगों से नफरत करते हैं, वो उनको देखना नहीं चाहते। वो कभी प्रभु में थे लेकिन आज नहीं। उनकी परिस्थिति आज क्या है? उनकी परिस्थिति आज ये है, वो खुद बता रही थी कि देख, वो उनके घर में एक तांत्रिक आए, तीन दिन तक रहे और उनके पाँच हज़ार रुपये, इक्यावन सौ रुपये लेके चले गए और तीन दिन तक उनके घर में रहे, खाए पिए, बीड़ी गुटखा जो भी था सारा पैसा उनसे लेते थे। उसके तीन दिन के बाद में एक और तांत्रिक आते हैं उनके घर में, बहुत सारी जो होता है वो करके जाते हैं और वो भी ग्यारह हज़ार रुपये लेके उनसे चले जाते हैं। किसी कारणवश वो किसी को पसंद नहीं करते, किसी के साथ उनका झगड़ा था, हालांकि उन्होंने कभी बताया नहीं, कुछ कुछ बातें हमें पता चली, लेकिन उसका कारण, उसके कारण देखिए क्या हुआ उनकी ज़िंदगी में। वो प्रभु से दूर हो गए, एकता बनाकर रखने की आ, उनके अंदर वो नहीं थी, प्रभु से दूर हो गए। एकता बनाए रखना जरूरी है। क्या करेंगे हम एकता बनाए रखने के लिए? हम एक मन रहे, क्या करें? अपने आपसी मतभेदों से बचें, उन्हें सुलझा लें। ये हो सकता है कि हमारे मतभेद किसी से चल रहे हैं, चर्च में आ रहे होंगे लेकिन मतभेद चल रहे हैं, कुछ बातों को लेके हम बात करना पसंद नहीं करते, जय मसीह की भी नहीं बोलते, आ रहे हैं या फिर नहीं भी आ रहे क्योंकि वो सामने वो व्यक्ति होगा वहाँ पर। देखिए, हमारी नफरत, आपसी मतभेद हमारा नुकसान कितना कर रहे हैं, हम प्रभु से दूर जा रहे हैं। ये एक व्यवहारिक, एक मसीही व्यक्ति का व्यवहारिक जीवन नहीं है कि आ, हम आपस में नफरत करें।
परमेश्वर ने हमें चुना है कि हम इस संसार के अंदर उसके प्रेम का प्रदर्शन करें, उसके प्रेम को हम दर्शाएं अपनी जिंदगियों के द्वारा, अपने चरित्र के द्वारा, अपने व्यवहार के द्वारा, अपने चाल चलन के द्वारा, अपने उठने बैठने के द्वारा, अपने काम की ईमानदारी के द्वारा हम परमेश्वर की सच्चाई को, परमेश्वर के प्रेम को इस समाज में प्रदर्शित करें। लेकिन हम नहीं कर पाते हैं। क्या हम कर पाएंगे इस परिस्थिति में कि अंदर हम नफरत कर रहे हैं और बाहर क्या हम प्रभावशाली हो पाएंगे? अगर हम अंदर से कमजोर हैं तो क्या हम बाहर की परिस्थितियों का सामना कर पाएंगे? शैतान को अच्छे से पता है कि कलीसिया वो जगह है जहां से परमेश्वर के जन निकलते हैं शैतान की गढ़ों को तोड़ने के लिए। उसको बाहर काम करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि बाहर के लोग तो उसके चंगुल में वैसे ही हैं। उसको पता है कि अगर मुझे बचना है, शैतान कहता है अगर मुझे बचना है तो वो क्या करेगा? वो अंदर काम करेगा। कहां पर? कलीसिया के अंदर काम करेगा। अगर कलीसिया अंदर से खोखली होगी तो बाहर उसका हम कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। हमें अंदर से मजबूत होना है। हमें क्या करना है? अंदर से मजबूत होना है। कलीसिया अंदर एकता में हमें बढ़ना, आपसी प्रेम में हमें बढ़ना है। अगर हम में एकता नहीं होगी तो बाहर हम परमेश्वर के प्रेम का प्रदर्शन कभी नहीं कर पाएंगे। अपने आस आपसी मतभेदों को सुलझा लें। वचन इफिसियों छः बारह में क्या लिखा हुआ है, पढ़िए कोई जोर से। हम्म हमारा संघर्ष, इफिसियों छः बारह, हमारा संघर्ष तो मांस और लहू से नहीं वरन प्रधानों, अधिकारियों, अंधकार की सांसारिक शक्तियों तथा दुष्टता की उन आत्मिक सेनाओं से है जो आकाश में है। हमारी लड़ाई मांस और लहू की नहीं है। मतलब इंसान इंसान में लड़े हुई हमारी वो लड़ाई नहीं है, हम इसलिए नहीं चुने गए, इसलिए नहीं बनाए गए। लेकिन देखिए शैतान ने क्या डाइवर्ट कर दिया है हमें। हम आपस में लड़ते रहते हैं। हमारी लड़ाई उस इस संसार के अंदर जो दुष्टात्माओं की शक्तियां काम कर रही हैं, शैतान जो कार्य कर रहा है, हमारी लड़ाई उनके साथ में है। लेकिन शैतान हमें बिजी रखता है आपसी लड़ाई के द्वारा। हम आपस में लड़ते रहते हैं, हम बाहर फिर कैसे लड़ पाएंगे? उसको पता है ये अंदर इनको बिजी कर दो, फिर इनको वक्त ही नहीं मिलेगा बाहर हमारे साथ लड़ने का। हमारी लड़ाई को कैसे डाइवर्ट कर दिया है इसने, कैसे एकदम पूरा बदल दिया है। हमें समझने की ज़रूरत है, हमारी लड़ाई मांस और लहू की नहीं है। आपस में लड़ना बंद कीजिए, आपस में लड़ना बंद कीजिए। हो सकता है इस वक्त किसी के प्रति आपके मन में नफरत है, घृणा करते हैं आप किसी से, अपने मतभेदों को सुलझा लीजिए, नहीं तो हमारा नुकसान है इसमें। और क्या करना चाहिए, किन बातों का हम ध्यान रखें? गंभीर विषयों को फैलाने से बचें और कलीसिया के अगुओं से आकर बातचीत करें। कुछ ऐसी बातचीत हो सकती है जो कोई विश्वास करके आपको बता दे अपनी कमजोरी या अपना पाप, या हमने किसी को देख लिया तो उसका मजाक मत बनाइए, उसकी चुगली मत कीजिए कि आपको पता है। और वैसे पत, मुझे पता है कि चुगली करने में मज़ा बहुत आता है, आता है ना, किसी का मजाक उड़ाने में, किसी की चुगली करने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन सावधान रहे। वह ये भी क्या हम पढ़ लेते हैं एक बार, नीति वचन सोलह का अट्ठाईस में क्या लिखा हुआ है। हम्म, कुटिल मनुष्य झगड़े को फैलाता है और निंदक घनिष्ठ मित्रों में फूट डाल देता है। एक दूसरी ट्रांसलेशन में इसमें बात की गई है चुगली ना करने के बारे में। सो, आ, गंभीर विषयों को फैलाने से बचे, कलीसिया के अगुओं से आके बातचीत करें। देखिए, अगर हम में से कोई भी सिद्ध नहीं है, हम ना, हम जिंदगी में, हमारी जिंदगी में गलतियां होती, पाप होते हैं हमसे। हमारा अगर किसी को हम पाप में पड़े हुए देखते हैं, जो हमारा भाई है, विश्व बाइबल भाई कहती है, आपस में विश्वासी जो लोग उनको भाई कहती है, हम भाई हैं, भाई, हम भाई बहन हैं। अगर किसी को हम देखते हैं कि कोई पाप में पड़ा हुआ है, उसकी, आ, उसकी बातों को आकर फैलाओ मत। आपकी और हमारी आंखों में आंसू आना चाहिए कि मेरा भाई जो है इस प्रकार की ज़िंदगी में पड़ा हुआ है। आपको मजाक नहीं बनाना चाहिए, उसकी चुगली नहीं करनी चाहिए, उसकी बातों को फैलाना नहीं चाहिए। आप अपने अगुओं से आके बातचीत करें उसके बारे में, ताकि उसकी सहायता हो सके उसको बाहर निकालने के लिए। चुगली करके हम एक उस व्यक्ति को और ज़्यादा डाउन कर देते हैं, उसको और ज़्यादा गिरा देते हैं। और इसका अंजाम ये भी हो सकता है कि वो एक आना छोड़ दे चर्च में, कलीसिया में, और प्रभु से दूर हो जाए। आपके अंदर दुख आना चाहिए बजाय इसके कि आपको उसको देखकर मजाक बनाए। आपके अंदर एक प्रार्थना का बोझ आना चाहिए कि क्यों मेरा भाई, क्यों मेरी बहन, क्यों मेरे बच्चे इस प्रकार के पाप में, इस प्रकार की गलतियों में पड़े हुए हैं। हमें दुख होना चाहिए कलीसिया के तौर पे। हमारा रवैया चुगली करने वाला नहीं, बल्कि शांति बनाए रखना हो। ध्यान रखें प्रभु की, हम अपने व्यवहारिक ज़िंदगी के बारे में बात कर रहे हैं। हमारे व्यवहार में ये होना चाहिए कि हम लोगों की चुगली करने के बजाय हम उनके लिए प्रार्थना करें। हमारे अंदर पक्षपात और भेदभाव की भावना न हो, सबसे समान प्रेम करने वाले बने, क्योंकि हम सब मसीह में एक हैं। हालेलुया। हमारे बीच में पक्षपात और भेदभाव की भावना ना हो। मुझे लगता है कि नहीं है, लेकिन हो, क्या पता किसी के मन में किसी के प्रति हो। अगर किसी के अंदर भेदभाव है किसी को लेकर, कोई किसी को ऊंचा नीचा या क्या बोलते हैं जो कि हमारे Haryana में बहुत ज़्यादा कल्चर है, ऊंची जाति का, नीची जाति का, छोटी जाति का, है ना, उस प्रकार की सोच, उस प्रकार का नजरिया हमारा ना हो लोगों को देखने का। परमेश्वर हमें एक इंसान के तौर पे, अपने बेटे के तौर पे देखता है। हमारा रवैया ऐसा ना हो कि हम किसी को ऐसे अनपढ़ के रूप में देखें, उसका वो करें, या हम किसी को नीचा देखें। समान दृष्टि रखिए। हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह के अंदर से हम इस चीज को देखते हैं। उन्होंने वेश्याओं के बीच में भी सेवा करी, कार्य किया। उन्होंने सामरियों के बीच में जो अछूत लोग माने जाते थे उनके बीच में भी जाकर सेवा की। उनकी, आ, उनको, आ, जीवन दान का, जीवन, अनंत जीवन का वचन उन्हें दिया। ऐसे कितने ही उदाहरण हम देखते हैं। पक्षपात ना हो हमारे अंदर किसी भी प्रकार का, किसी भी प्रकार से हम किसी को नीचा ना देखें, क्योंकि हम सब मसीह में एक हैं। वचन हमें सिखाता, मसीह में हम एक हैं। हालेलुया। और क्या करना चाहिए कि हम हमारे कलीसिया में एकता बनी रहे और हम एक मन रहे। क्या करना चाहिए हमें? जो लोग आत्मिक रीति से कमजोर हैं उन्हें तुच्छ न समझे, बल्कि उनका सहयोग करें कि वो सीखें और आगे बढ़ें। एक जिम्मेदार मसीही होने के नाते यह हमारी जिम्मेदारी है। हालेलुया। जो हमारे बीच में जो आत्मिक रीति से कमजोर है, जो लोग नए हैं, जो लोग सीख रहे हैं, जो लोग संघर्ष कर रहे हैं अपने आत्मिक जिंदगी में, उनको हम तुच्छ ना समझें। अपने आप को कई बार हम ज़्यादा पवित्र समझने लगते हैं, अपने आप को ज़्यादा पवित्र ना समझें। दूसरे जो आत्मिक रीति से कमज़ोर हैं उनके प्रति भी हमारी जिम्मेदारी कि हम जो आप लोग, आ, लंबे समय से विश्वास में हैं, वैसे लंबे समय से विश्वास वाले लोग भी, आ, कमज़ोर हो सकते हैं आत्मिक रीति से, लेकिन जिम्मेदारी है हमारी कि हम एक दूसरे को संभालें, एक दूसरे का हाथ थाम के हम चलें। ये हमारी जिम्मेदारी है। सहयोग करें, उन्हें तुच्छ न जाने कि मैं इतने साल से विश्वास में हूँ, मुझे ये आता है, तुझे तो कुछ नहीं आता है, तुम तो अभी अभी आए हो, मैं तो इतने साल से ये हूँ, मेरा तो बपतिस्मा भी हो गया है, मैं तो स्टेज पे गाता भी हूँ, मैं तो ये भी करता हूँ। तुच्छ न जाने किसी को। आत्मिक रीति से अगर कोई कमज़ोर है, हमें मदद करनी है। हम देख रहे थे ना, जब दो महिलाओं के बीच में झगड़ा चल रहा था तो पौलुस खुद तो वहाँ पर नहीं थे, लेकिन वो किसी तीसरे व्यक्ति को कहते हैं कि उनको संभालो भाई, उनको देखो, उनकी मदद करो, उनके झगड़े को सुलझवाओ। उनको बोलता है, एक तीसरे व्यक्ति को बोलता है जो कलीसिया के अंदर मौजूद है। उसका नाम तो यहाँ पर नहीं दिया हुआ, लेकिन कोई है जिसको पौलुस अपना सच्चा सहकर्मी कहता है, उसको बोलता है कि इनकी मदद करो। कलीसिया के अंदर से ही वो मदद आती है।
क्या हमारा रवैया इस प्रकार का है कि कोई कमज़ोर है, क्या हम कभी बैठते हैं उसके साथ में बातचीत, उसके साथ दोस्ती बढ़ाइए, उसके साथ बैठिए, उसको ताने मत मारिए कि तूने ऐसा कर दिया, तुझे नहीं करना चाहिए था। बैठिए उसके साथ में, समय बिताइए, अपने घर पे चाय पे बुलाइए, कभी-कभी बाहर लेके जाइए, बैठिए और बातचीत कीजिए ताकि एक अच्छा रिश्ता आपका हो सके और फिर आप उसकी मदद कर सको प्रभु में उसको आगे बढ़ाने में। मैंने ये देखा, एक भाई, आ, मैंने एक दिन फ़ोन किया उनको कहीं जाने के लिए। मैं बोला भाई आप चलोगे? वो ज़रूरी काम से उनको कहीं जाना था, मैं उसके साथ जाने वाला था। उन्होंने बोला कि भाई अभी तो नहीं आ, आ पाऊँगा, क्या आप थोड़ा वेट कर लोगे? मैं बोला क्या हुआ, क्या कर रहे हो? उन्होंने बोला कि मेरे पास एक भाई आए हुए हैं जो अपनी कलीसिया में अभी नए नए आए हैं, मैं उनके साथ में बैठ के प्रार्थना कर रहा हूँ और मैं उनके साथ बाइबल पढ़ रहा हूँ। कितनी सुंदर बात है। हालेलुया। कितना अच्छा होगा कि हमारी कलीसिया का सच में अब एक बिल्कुल रूप बदल जाएगा अगर हर एक व्यक्ति अपनी जिम्मेदारी को समझे। बैठाइए अपने साथ में और पढ़िए, क्या भाई क्या प्रार्थना करें, क्या हम बाइबल पढ़ सकते हैं? हफ्ते में कम से कम एक बार तो मिल लीजिए उससे, दो कप चाय पीजिए, बैठिए, बातचीत कीजिए, प्रार्थना कीजिए, पूछिए उसकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है, क्या संघर्ष है उसका, देखिए उसको, परखिए कि क्या उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ। ये हमारा कर्तव्य है। एक कलीसिया के अंदर का व्यक्ति ही पौलुस बोल रहा है कि मदद करें। क्या हम ऐसे हैं? अपने आप से एक सवाल पूछना है। हमने लोगों को देखा है कि ये कमजोर, हम जाके शिकायत तो कर देते हैं, भैया पता है उसने ऐसा किया, आपने क्या किया उसके लिए? क्या आपने कोशिश की कि उसको हम बैठे कुछ समय बिताने के बाद उसको समझाए, भाई उस दिन जो ऐसा हुआ था ऐसा नहीं करना चाहिए था, हमारा व्यवहारिक जीवन ऐसा नहीं होना चाहिए। आप क्या करते हैं? क्या हम प्रार्थना करते हैं प्रभु उस भाई की मदद कीजिए? हमारा जीवन ऐसा होना चाहिए। शुरू करें किसी एक व्यक्ति को जिसको आप देखते हैं कि हाँ भाई ये अपनी ज़िंदगी में इन बातों में संघर्ष कर रहा है, आप मदद कीजिए, पकड़िए उनके साथ में एक साथ। यही है वो समय जब आप एकता में बढ़ते जाएंगे। एक व्यक्ति एक व्यक्ति को अपने साथ लेके चल रहा है। हालेलुया। तो जो कमजोर हैं आत्मिक रीति से, जो पाप से संघर्ष कर रहे हैं, उनको तुच्छ ना समझे। हमारी जिम्मेदारी है उनको संभालना। वचन मैंने इसमें लिखा हुआ है, रोमियो चौदह एक में लिखा हुआ है। यह हमें बताता है कि हम उसको अपने साथ में, जो कमजोर हैं उनको साथ में लेके चलें। हालेलुया। गिरने से उनको बचाएं। परमेश्वर ने आपको इसलिए रखा है कि संसार के अंदर जो, जो गिरी हुई अवस्था के लोग हैं उनको हम एक स्तर ऊपर लेके आए परमेश्वर के वचन के द्वारा। तो क्यों ना हम शुरुआत अपनी कलीसिया से ही करें।
हालेलुया। और क्या करना चाहिए हमें? माफ़ी मांगना और माफ़ करना दोनों ही स्वभाव हम में हो। माफ़ी मांगना एक अच्छा मसीह गुण है जिसे बाइबल सिखाती है। मत्ती पाँच तेईस में आप पढ़ सकते हैं। अगर आपको लगता है कि मुझे किसी से माफ़ी मांगने की ज़रूरत है, मैंने किसी का दिल दुखाया है, मैंने किसी के साथ गलत व्यवहार किया है, कलीसिया में जब कलीसिया के अंदर मैंने अपने भाई का आ, अनादर किया है, अपमान किया है, तो अगर आपको माफ़ी मांगने की ज़रूरत है तो माफ़ी मांगिए, चाहिए माफ़ी मांगिए कि भाई गलती हो गई। एक मसीह व्यक्ति का व्यवहारिक जीवन ऐसा बाइबल बताती है। प्रभु यीशु मसीह के वचन में हम खुद ये देखते हैं, पाँच तेईस को पढ़िएगा, उसमें लिखा हुआ है माफ़ी मांगे। क्या उसमें लिखा है, अगर तुम मेरी वेदी पे आओ और तुम्हें ध्यान आए कि तुम्हारे भाई के साथ में तुम्हारा कोई झगड़ा चल रहा है, तुम्हारी उसके साथ बनती नहीं है, तुम आपस में तुम्हारी नफरत है, तुम अपनी भेंट को, अपने दान को उधर ही रख दो, उधर ही छोड़ दो, पहले जाके अपने भाई के साथ मेल मिलाप कर और फिर आके तू अपना दान चढ़ाना। हम क्या करने आते हैं कलीसिया में? दान चढ़ाने के लिए। कौन सा दान? मैं पैसे की बात नहीं कर रहा, आराधना का दान चढ़ाने आते हैं, है ना? आराधना का दान, अपने जीवन को उसके चरणों में रखने के लिए, उसकी महिमा का दान, आराधना का दान चढ़ाने के लिए आते हैं। याद कीजिए, आपके जीवन में अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जिसके साथ आपको माफ़ी मांगने की ज़रूरत है, फिर से एक होने की ज़रूरत है, तो पहले जाके उसे कीजिए। आपकी आराधना में परमेश्वर का आनंद और भी बढ़ जाएगा। हालेलुया। एक मन रहने के लिए हमें बोलते, इतनी बातों को हमने सीख लिया, एकता बनाए रखने और एक मन रहने के लिए हमने सीखा है। हम आपसी मतभेदों से बचें, उन्हें सुलझा लें, गंभीर विषयों को फैलाने से बचें, कलीसिया के अगुओं से बातचीत करें, हमारे अंदर पक्षपात और भेदभाव की भावना न हो, सबसे समान प्रेम करने वाले बने। जो लोग आत्मिक रीति से कमज़ोर हैं उन्हें तुच्छ न समझे, बल्कि उनका सहयोग करें कि वो और सीखें और आगे बढ़ें। हालेलुया। आइए हम आगे पढ़ते हैं। प्रभु में सदा आनंदित रहो, मैं फिर कहता हूं आनंदित रहो। हालेलुया। पद पाँच में भी हम एकता बनाए रखने के बारे में सीख सकते हैं। पद पाँच में इस प्रकार लिखा हुआ है, तुम्हारी कोमलता सब मनुष्य पर प्रकट हो, प्रभु निकट है। बड़ा मुश्किल होता है कि कैसे, मतलब इस प्रकार के लोग हैं, इस प्रकार की परिस्थिति है कि वो किस प्रकार उनके साथ हम एक कोमलता का व्यवहार हम करें। बड़ा मुश्किल होता है ना, कई बारी माफ़ी मांगना भी मुश्किल है, सब दिक्कत होती है हमें थोड़ा सा अपने आप को करने में। लेकिन किस प्रकार हम आ, दूसरों के साथ कोमलता का व्यवहार कर सकते हैं? तुम्हारी कोमलता सब मनुष्यों पर प्रकट हो।
एकता बनाए रखने के लिए, एक मन होने के लिए हमें एक दूसरे के साथ आ, कोमल होने की ज़रूरत भी है, नम्र होने की ज़रूरत भी है। अपनी नम्रता को प्रकट करें। एक वचन तो एक जगह ये भी कहता है कि तुम एक दूसरे की सह लो, सहना भी पड़ेगा कई बारी, लेकिन हमारी जिम्मेदारी है, प्रभु की आज्ञा है कि हम सहें और एक दूसरे का सहयोग करते हुए हम आगे बढ़ें, उनको ऊपर तक लेकर जाएं, उनके लिए प्रार्थना करें, उनके लिए एक आ, साथी के तौर पे हम खड़े रहें। तो आप हमारी हमारे बीच में कोमलता, हमारा व्यवहार जो है वो कोमलता का व्यवहार होना चाहिए। हमारा व्यवहार किस प्रकार का है? कई बारी तो हम ऐसा होता ना, आपस में जय मसीह की भी नहीं करते, झगड़ा है आपस में, झगड़े के साथ आप बैठ के, आप मन में ले नफरत लेके और यहाँ पर आप बैठ के आराधना हम कर भी कैसे सकते हैं? क्या पाप और पवित्रता एक साथ रह सकती है? नहीं रह सकती है। एक पाप घृणा करना, नफरत करना एक पाप है, उसको अपने अंदर लेके हम किस प्रकार प्रभु की आराधना कर सकते हैं? बाइबल कहती है कि हमारा व्यवहार कोमलता का व्यवहार हो हमारे भाई और बहनों के साथ में। एक अच्छा मसीही गुण है। प्रभु यीशु मसीह की ज़िंदगी में हम देखते हैं कोमलता का व्यवहार उन्होंने किया, जिसे जिसने उसको नकारा उसी से उसने उसी को बोला कि मैं तुझसे प्यार करता हूँ, मैं तुझ पे अपनी कलीसिया को स्थापित करूँगा। ये कोमलता है, नम्रता है। एक चोर के साथ में रह रहे थे इतने सालों तक, तीन साल तक चोर के साथ में रहे। यीशु मसीह को पता था कि ये चोर है, लेकिन उसके साथ भी प्रभु का कोमलता का व्यवहार था। हमारा व्यवहार किस प्रकार का व्यवहार है अपने लोगों के साथ में, अपने परिवार में? आज हम कलीसिया में सीख रहे हैं ये सारी बातें, लेकिन आगे पूरा हफ्ता है, वहाँ पर हम कैसे इन चीज़ों को प्रेजेंट करते करेंगे। हमारे घर में भी मैं जानता हूँ कई परिवारों को ऐसी परिस्थिति है, कोई बातचीत नहीं है आपस में, लड़ाई है, झगड़ा है, कोई कोमलता नहीं है, लेकिन यहाँ पर आते हैं, बैठते हैं, प्रभु की आराधना करते। सोचना चाहिए आप लोगों को अपने जीवन की इस प्रकार की परिस्थिति के बारे में। सच में नहीं हो रही है आराधना आपकी ज़िंदगियों से। आनंद, प्रभु में सदा आनंदित रहो, मैं फिर कहता हूँ आनंदित रहो। हालेलुया। अब जिंदगी में दुख है, कष्ट है, परेशानियां हैं, पीड़ाएं हैं, इस प्रकार की परिस्थिति में कैसे हम आनंदित रहें? पौलुस खुद की जिंदगी से दिखाता है। आप उसकी जिंदगी को ध्यान से देखोगे ना, आपको एक साफ पिक्चर नजर आएगी। जेल में है वो ऐसी परिस्थिति में जहां पर उसके हाथों में बेड़ियां हैं, बेल से बंधा हुआ, जंजीरों से बंधा हुआ है, उसके पास आज़ादी नहीं है, वो जेल के अंदर है, लेकिन उसके अंदर हम आनंद को देख सकते हैं। किस प्रकार हम आनंदित हो सकते हैं, किस बात, क्या बात हमारे ज़िंदगी में आनंद को लेकर आएगी। जब कष्ट में ज़िंदगी में हमारी, हम पीड़ाओं में, बीमारियों में हैं, किस प्रकार हम आनंदित हो सकते हैं। पौलुस हमारे मन को एक वचन की ओर ले जाता है। इसमें लिखा है कि प्रभु में सदा आनंदित रहो, मैं फिर कहता आनंदित रहो, तुम्हारी कोमलता सब मनुष्य पर प्रकट हो, प्रभु निकट है। हालेलुया। इस ओर ध्यान लगाइए। हम क्या कर रहे हैं? हम इधर लड़ाई है, झगड़े हैं, वो है, सब चीज़ें हैं, हम एक महत्वपूर्ण बात को इग्नोर कर रहे हैं। परमेश्वर आने वाला है, उस परमेश्वर की ओर ध्यान लगाइए जो आपका सृष्टि करता है, जो आपसे प्रेम करने वाला है, जिसने आपको छुड़ाया है, वो आने वाला है। हालेलुया, हालेलुया। यीशु आने वाला है। हम उसके आगमन की तैयारी करें, उसके आने के लिए अपने आप को तैयारी करें। लेकिन हम जिस प्रकार की परिस्थिति यहाँ पर है, पौलुस बता रहा है, इस प्रकार की परिस्थिति से बचें। हम झगड़े में ही उलझे रहेंगे तो फिर हम क्या तैयारी करेंगे? उसके आगमन के लिए क्या हम तैयार हैं? क्या हमारे अंदर चाहत है? क्या हमारे अंदर इच्छा है? क्या हमारे अंदर ये ये तलब है कि हम उसको देखेंगे, वो मेरा परमेश्वर, मेरा प्रभु आने वाला है। वो परमेश्वर जिसने मेरे लिए दुख उठाया था, जिसने मुझे आशा दी है कि वो हम हम एक दिन उसके साथ में होंगे, वो समय आने वाला है, ऐसा होने वाला है कि मैं एक उसके साथ में एक समय, एक उसके महिमा में स्थान पर मैं होऊंगा। हालेलुया। कहता है अपने मन को, अपने ध्यान को प्रभु की ओर लगाए, वो आने वाला, प्रभु का आगमन निकट है। लास्ट में आ, हम जाते हैं, तुम्हारी कोमलता सब मनुष्य पर प्रकट हो, प्रभु निकट है। किसी भी बात की चिंता न करो, परंतु प्रत्येक बात में प्रार्थना और निवेदन के द्वारा तुम्हारी विनती धन्यवाद के साथ परमेश्वर के सम्मुख प्रस्तुत की जाए। हालेलुया। आनंदित रहने के लिए क्या करें? प्रभु की ओर देखिए, याद रखिए वो आने वाला है। और क्या करना पड़ेगा आनंदित होने के लिए? हमारे व्यवहारिक जिंदगी में आनंदित, आनंद किस प्रकार नजर आए? कठिनाई के मध्य भी, भी हम प्रभु की ओर देखें और क्या करें? प्रार्थनाएं धन्यवाद के साथ परमेश्वर के सामने प्रस्तुत की जाए। आपकी जो भी परिस्थिति है, आपकी जो भी हालात हैं, धन्यवाद के साथ में। आप बोलोगे कि कठिन परिस्थितियों में आप धन्यवाद कैसे दें? दुख है, कष्ट है, परेशानी है, आप धन्यवाद किस बात का दें? धन्यवाद दें उस बात का, उस उपकार का जो आपके बीते जीवन में हुआ है। हालेलुया। उस उन बातों को याद करते हुए परमेश्वर को धन्यवाद के साथ उसके सामने हम अपनी परिस्थिति को, हम वर्तमान परिस्थिति को उसके सामने रखें। हालेलुया। फिर क्या होगा? साथ में लिखा है, तब परमेश्वर की शांति जो समझ से परे है तुम्हारे हृदय और तुम्हारे विचारों को मसीह में सुरक्षित रखेगी। हालेलुया।
जब हम अपनी परिस्थितियों को, अपनी हालातों को धन्यवाद के साथ परमेश्वर के सामने प्रस्तुत करेंगे तो परमेश्वर की जो शांति है हमारी ज़िंदगियों में आएगी। ऐसा लिखा है, तुम्हारे हृदय और तुम्हारे विचारों को मसीह यीशु में सुरक्षित रखेगी। और हमारा व्यवहारिक जीवन के बारे में और क्या हम सीखते हैं, पद आठ से नौ में हम देखें। अतः हे भाइयों, जो जो बातें सत्य हैं, जो जो बातें आदरणीय हैं, जो जो बातें न्याय संगत हैं, जो जो बातें पवित्र हैं, जो जो बातें मनोहर हैं, जो जो बातें मनभावनी हैं, अर्थात जो जो उत्तम तथा प्रशंसनीय गुण हैं, उन्हीं का ध्यान किया करो। अब अपने आप को देखिए, अपनी आंखों को बंद कीजिए। अब हमने जो भी ये बातें पढ़ी हैं, मैं बोलता हूं ध्यान से सुनिएगा। अपनी आंखों बंद करें और आप पूछते जाइए अपने आप से। अतः भाइयों, जो जो बातें सत्य हैं, जो जो बातें आदरणीय हैं, जो जो बातें न्याय संगत हैं, जो जो बातें पवित्र हैं, जो जो बातें मनोहर हैं, जो जो बातें मनभावनी हैं, अर्थात जो जो उत्तम तथा प्रशंसनीय गुण हैं, उन्हीं का ध्यान किया करो। इतनी सारी बातों को हमने यहाँ पर देखा है जिनकी ओर हमारा ध्यान, हमारा मन होना चाहिए। लेकिन क्या हमारा ध्यान, हमारा मन इन बातों को सोचता है कभी? हम क्या सोचते हैं जब हम अकेले में होते हैं? क्या सोचते हैं जब आपको देखने वाला कोई नहीं है? तब आप क्या सोचते हैं? आपके मन में क्या चलता रहता है? कौन से विचार आपको सबसे ज्यादा प्रभावित करते हैं? कौन सी बातों को आप एंजॉय करते हो अपने मन में जब आप अकेले होते हो? कौन सी चीजों को आप देखते हो? अपने फोन है ना, फोन, फोन के अंदर बहुत आसान है सब चीजों को, आजकल बहुत, अ, इतनी मुश्किलें नहीं होती। क्या क्या देखते हो जब आप अकेले में होते हो, जब आपके हाथ में फोन है, कोई आपको देखने वाला नहीं है? आप किन बातों की ओर, किन चीजों की ओर अपने मन को लगाते हो, किन चीजों की ओर आप अपने ध्यान को लगाते हो? क्या ये वो बातें हैं जो हमने पढ़ी? इनमें से कोई बात है जिनकी ओर हमारा मन, हमारा ध्यान जाए? आपने अपना, अपने अंदर महसूस कर लिया, आपने, अब जवाब आपके पास में है। और आपकी प्रार्थना भी शायद यही होगी और होनी चाहिए कि प्रभु मुझे इस परिस्थिति से बचा ले। मेरे मन में जो विचार हैं ये बहुत खतरनाक है, जो बातें हैं मुझे, ये मुझे अशुद्ध करती हैं, ये तेरी, इनसे तेरी महिमा नहीं होती। ये प्रार्थना हमारी होनी चाहिए। क्या करेंगे इस प्रकार की हमारी सोच बदले, हमारा विचार बदले, हमारा मन अच्छी चीजों की ओर लगे, उसके लिए आप क्या करेंगे, क्या करना चाहिए हमें? हमारी सोच हमारे व्यवहारिक जीवन का हिस्सा है। हम क्या सोचते हैं, हमारा ध्यान, हमारा मन किस ओर लगा हुआ है।
क्या करें? अच्छी संगति में रहें, है ना। वचन में लिखा है पहला कुरिन्थियों पंद्रह तैंतीस चौंतीस, बुरी संगति अच्छे चरित्र को बिगाड़ देती है। बुरी संगति अच्छे चरित्र को क्या कर देती है? बिगाड़ देती है। हमें अपनी सोच को सही चीज़ों पर अगर लगाना है, सही बातों पर हमें अपने ध्यान को, अपने मन को, अपने दिल को लगाना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा? हम अच्छी संगति में रहें, अच्छी संगति में रहें। अब देखिए, आप, आप अपने फ्रेंड सर्कल को देखिए, किस प्रकार के आपके मित्र हैं, किस प्रकार के आपके दोस्त हैं, किस प्रकार की संगति में आप रहते हैं। ये तो आज की संगति है, दो घंटे डेढ़ घंटे की, यहाँ से जाने के बाद आपसे बात की जा रही है। आपकी संगति कैसी है, किस प्रकार के लोगों में आप रहते हैं, जिस प्रकार के चीज लोगों के संपर्क में हम रहते हैं, बड़ा मुश्किल है अपने आप को बचाना। कई बार उनके साथ रहते रहते दुनियावी चीज़ें, दुनियावी बातें अच्छी लगने लगती हैं और हम सोचते बस ठीक है, चल रहा है, चर्च में भी आ रहे हो, बस सब चीज़ें एंजॉय कर रहे हैं। हमें अच्छी संगति में रहना है। अगर आपको, आप देखिए, अगर आपको लगता है कि ये संगति मेरे लिए अच्छी नहीं है, वचन के अनुसार एक मसीही व्यक्ति होने के नाते सोचिए, अगर आपको लगे कि मुझे छोड़ देनी चाहिए तो आपके पास मौका है, अच्छा है, छोड़ देनी चाहिए, निकलिए वहां से, क्योंकि एक दिन ऐसा होगा जब वो आप वहीं पर उलझ के रह जाओगे। एक भाई को देखकर बड़ा दुख होता है, वो यहाँ पर नहीं है, लेकिन उनके स्टेटस देख के, उनकी हालात देख के, परिस्थिति देख के दुख होता है, क्योंकि वो यहाँ पर कभी होते थे लेकिन आज यहाँ पर नहीं है। क्यों? संगति का असर उनकी ज़िंदगी में ऐसा प्रभाव कर गया कि उसको बस वही अच्छी लगती है। नशा करना, उल्टी सीधी बातें करना, गंदे गंदे मजाक एंजॉय करना अच्छा लगने लगा। आज वो ना यहाँ पर नहीं है। अच्छी, आ, किताबें पढ़ें, बहुत सारे, आ, किताबें हैं मसीह ज़िंदगी में हम कैसे बढ़े, किस प्रकार हमारा जीवन परिवर्तित होना चाहिए, किस प्रकार का हमारा रवैया होना चाहिए, किस प्रकार हमारा परिवार होना चाहिए, किस प्रकार हमारी व्यक्तिगत ज़िंदगी होनी चाहिए, किस प्रकार हमारा वैवाहिक जीवन होना चाहिए, किस प्रकार हमारा जीवन कार्यस्थल पे होना चाहिए। बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी किताबें पढ़नी चाहिए, सीखिए पढ़ के, ताकि आप गलत चीज़ों से बच सकें। प्रभु के लोगों ने इतनी सारी चीज़ें लिखी हैं। आपको अगर चाहिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हम आपके लिए कुछ ना कुछ, कोई ना कोई किताब जरूर देंगे। अच्छी बातों को, अच्छी किताबों को पढ़ें, लेकिन प्राथमा, प्राथमिकता जो है वो बाइबल को ही दें। पढ़िए, किताबें पढ़ना अच्छी बात है, प्राथमिकता हमारी बाइबल ही होनी चाहिए। हालेलुया। और क्या है, अच्छा देखें, क्या देखते हैं आप टीवी में, घर में, मोबाइल में, अपने चारों ओर क्या देखते हैं आप? जो हम चीज़ें देखते हैं, जो हम दिमाग में अपने चीज़ें डालते हैं, हम धीरे धीरे वैसे ही परिवर्तित हो होते जाते हैं। हमारा रवैया, हमारा व्यवहार, हमारी ज़िंदगी वैसी ही बनती जाती है। जो आप देखते हैं, जो आप जैसी संगति में आप रहते हैं। अच्छा देखिए, आप आपको आप सब लोग जानते हैं इस चीज़ को। हमारे जो नौजवान भाई हैं, आप देखते हो ना उनके स्टेटस कभी देखना, मेरे को तो कई लोगों ने ब्लॉक करके रखा हुआ है कि मैं कई बार बोल देता हूँ ना, गैंगस्टर पे ज़िंदगियों पे आधारित मूवियाँ बनी हुई हैं। हमारे तो मीडिया, हमारे जो फिल्म के जगत के लोग हैं, उनको तो पैसे कमाने के लिए कुछ भी कर देते हैं। गैंगस्टर्स की लाइफ को इतना ऊंचा उठा रहे हैं, बस उनको पैसा कमाना है। और हमारे समाज के अंदर इसका प्रभाव क्या हो रहा है, हमारे नौजवान बिगड़ रहे हैं देखने की वजह से। वो देखते हैं टीवी में, फ़ोन में देखते हैं, सुनते हैं, उनको अच्छा लगता है और अपने आप को फिर उसी ज़िंदगी में वो इमेजिन करने लग जाते हैं। फिर वो अपने आप को बस क्या करते हैं, स्टेटस बना के डायलॉग बोल के अपने आप को स्टेटस पे लगा लेते हैं, हवा बनाते हैं अपनी। क्या हो रहा है, क्या बन रहा है, समझ रहे हैं आप? आप देख रहे हैं चारों ओर क्या हो रहा है ना। काम नहीं कर रहे हैं, काम धंधा नहीं है, घर पे रहते हैं, काम करना अच्छा नहीं लगता है। कितने लोगों को मैं जानता हूँ, इतनी अच्छी अच्छी वीडियोस, मतलब वैसी अच्छी नहीं, संसारिक रीति से बनाते हैं, बड़े टोरे सोरे के साथ में, बाइक वाइक के साथ में, कभी पहाड़ों पे कहीं इधर, काम नहीं कर रहे हैं, हवा बनानी है। किस चीज़ का असर है? बस जो वो देखते हैं उस चीज़ का असर है। हमारी व्यवहारिक ज़िंदगी में बदलाव लाने के लिए हमें अच्छी बातों को सोचना होगा, अच्छी संगति, इसके लिए अच्छी संगति में रहना है, अच्छी किताबें पढ़ें, अच्छे लोगों के बीच में बैठें और अच्छा देखें। अनुचित चीज़ जो आपके जीवन में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं ला सकती, जो आपके लाभ की नहीं है, मत अपना टाइम वेस्ट कीजिए इसके ऊपर, प्लीज़। और अंतिम वचन हम आप पढ़ेंगे, उसमें लिखा है, जो जो बातें तुमने मुझसे सीखा है, ग्रहण किया है, सुना है और मुझसे देखा है, उन्हीं का अनुसरण किया करो और परमेश्वर जो शांति का स्रोत है तुम्हारे साथ में रहेगा। हालेलुया। और हमारा व्यवहारिक जीवन कैसा होना चाहिए कि हम परमेश्वर के वचन को सीखें और उस वचन के अनुसार अपने जीवन को जिएं, उस वचन के अनुसार चलें, उस वचन का अनुसरण हम करें। इस प्रकार का हमारा जीवन होना चाहिए। और वचन कहता है जब हम ऐसा करते हैं, जो कि सीखी हुई बातों को अपने जीवन में लागू करते हैं, उनका अनुसरण करते हैं, उन पर चलते हैं, तो वचन यहाँ पे वायदा प्रभु का लिखा हुआ है कि परमेश्वर जो शांति का स्रोत है वो हमारे साथ रहता है। हालेलुया। अपने जगह पे हम खड़े हो जाएंगे।